Episode की स्टार्टिंग में हम एक लड़के विलियम का दूध का दांत टूटते हुए देखते हैं। वो अपने पापा को दांत टूटने के बारे में बताता है तो उसका पापा कहता है कि रात को उस टूटे हुए दांत को तकिए के नीचे रखकर सो जाना और टूथ फेरी आकर तुम्हें उसके बदले गिफ्ट देगी। रात में जब विलियम की माँ गिफ्ट रखने आती है तो देखती है कि विलियम के किसी ने सारे दांत तोड़ दिए हैं और उसके मुँह में खून निकल रहा है। फिर हम देखते हैं कि बी एक ज्वेलरी शॉप पर से एक ज्वेलरी चुरा कर जा रही होती है, लेकिन ज्वेलरी शॉप का मालिक उसे पकड़ लेता है और उसे पुलिस पकड़कर जेल में डाल देती है। डॉक्टर वॉटसन उससे मिलने जेल में आता है, जहाँ उसे वो दूसरा केस देता है। बी मना कर देती है, लेकिन वॉटसन उसे ऑफ़र देता है कि बदले में मैं तुम्हें जेल से निकाल सकता हूँ। बी ऑफ़र एक्सेप्ट कर लेती है। वहीं राजकुमार लियो राजमहल से जब जा रहे होते हैं तो उनका केयर टेकर जाने के लिए मना करता है, लेकिन लियो की बहन लुइस उसे वहाँ से बाहर निकलने में मदद करती है। वॉटसन और बी बैठकर बात कर रहे होते हैं, जहाँ वॉटसन उसे केस की इन्फॉर्मेशन देता है। वो बताता है कि बच्चों के दांत चुराए जा रहे हैं, दो बच्चों के दांत चुराए जा चुके हैं। हादसे की रात बच्चों ने एक भूतिया औरत को देखा था। बी कहती है कि मेरी बहन जेसिका को लगता है कि लोगों को ये अजीब सी शक्तियाँ कहीं से मिल रही हैं। डॉक्टर वॉटसन कहता है कि तुम सिर्फ़ काम पर ध्यान दो। बी स्पाइक से कहती है 221 बी में जाकर पता लगाओ कि असलियत में वॉटसन है कौन और क्या राज है। बिली, बी, जेसिका उन बच्चों के घर जा रहे होते हैं, तभी लियो वहाँ आता है। बी उससे गुस्से में कहती है, या तो तुम बिली के साथ उन बच्चों के घर जाओ या दफ़ा हो जाओ। हम एक स्कूल में देखते हैं कि टूथ फेरी के बारे में र्यूमर्स फैल रही हैं। एक बच्ची जिसका दांत टूटता है, वो रात को जब अपनी माँ को बताने जाती है कि मैंने कुछ देखा तो उसकी माँ के सारे दांत टूटे हुए होते हैं। जेसिका और बी जब इन्वेस्टिगेशन के लिए उन बच्चों के घर जा रहे होते हैं, तब जेसिका उस बच्चे को देखती है जो कि एपिसोड की स्टार्टिंग में दिखता है और उसके दांत टूटे थे, पर उसके सारे दांत होते हैं। बिली और राजकुमार लियो एक थिएटर में जाते हैं। जिस बच्चे के दांत चोरी हुए थे, वो और उसकी माँ वहाँ आइसक्रीम बेचती हैं। जब जेसिका उस बच्चे का पीछा करती है तो पीछा करते करते वो एक घर में पहुँचती है, जहाँ वो एक औरत को गार्डन में काम करते हुए देखती है। वो औरत जेसिका से बात करने के बहाने घर के अंदर ले आती है, जहाँ वो जेसिका को अपनी सांसों से बेहोश कर देती है। माइक वॉटसन के घर 221 बी में चोरी छुपे घुसता है, जहाँ वो तहकीकात करता है। उसे एक लेटर मिलता है, जिसमें गोल्डन डॉन का ज़िक्र था। वो उस लेटर को अपनी पॉकेट में छुपा लेता है, पर तभी वहाँ कोई आदमी आता है। स्पाइक बेड के नीचे छिपता है। वो आदमी उस बेड पर बैठकर उल्टी कर देता है। बी जेसिका को ढूंढते ढूंढते उसी घर पहुँच जाती है, जहाँ उस औरत ने जेसिका को बेहोश कर रखा था।
जब वो औरत जेसिका के दांत निकालने वाली होती है तो बी पीछे से उस औरत की गर्दन पर चाकू रख देती है। बिली और लियो जब विलियम के घर इन्वेस्टिगेशन के लिए जाते हैं, विलियम के पापा जॉन बिली से बदतमीजी करते हैं। जेसिका उस औरत का हाथ पकड़कर उसके दिमाग में घुसती है, जहाँ वो उस औरत को ओजा बोर्ड में से अपने पापा से शक्तियाँ लेते हुए देखती है। फिर वो कुछ लड़कियों को एक जगह पर देखती है, लेकिन तभी वो औरत जेसिका का हाथ पकड़कर जेसिका को उसकी बुरी यादों में डालती है। जेसिका वहाँ से उसका हाथ पकड़कर निकलती है। जेसिका बोलती है कि ये अपने पापा की मौत के जिम्मेदार से बदला लेना चाहती है। जब जेसिका बिली और लियो को लेने जाती है, तब वो औरत बी से बोलती है कि मुझे पता है तुम्हारे साथ क्या क्या हुआ है। अगर तुम्हें पता चले कि तुम्हारी माँ की हत्या हुई थी तो क्या तुम बदला लेना नहीं चाहोगी? मेरे पापा ने दिन रात मेहनत करके बिजनेस खड़ा किया, लेकिन उनकी ज़मीन न होने के कारण उनसे सब कुछ छीन लिया गया। मैं अपने पापा का बदला लेकर रहूँगी। जब जेसिका बिली और लियो के साथ वापस आ रही होती है तो वो लोग कुछ अजीब सी चीज़ देखते हैं। जेसिका बी को बुलाती है। वहाँ दांतों से इंसान की खोपड़ी बन रही थी। तभी ज़मीन में से एक हाथ निकलता है और फिर एक बच्ची वहाँ से निकलती है। वो चलना शुरू कर देती है। फिर विलियम भी वहाँ आता है। दोनों विलियम और कार्ला के जैसे दिखते हैं। बी बोलती है कि वो औरत दांतों से लोगों के हमशक्ल बना रही है। वो सब उस औरत के पास जाते हैं। बी कहती है कि ये ज़मीन किसकी है। तब लियो बोलता है कि ये सब ड्यूक का है। जॉन जो कि विलियम का पापा है, वो ड्यूक का बॉडीगार्ड है। कार्ला जो कि थिएटर में आइसक्रीम बेचती है, वहाँ के शो ड्यूक ही स्पॉन्सर्ड करता है। मतलब ये ड्यूक को ही मारना चाहती है। वो औरत कहती है, तुमने देरी कर दी है और ड्यूक सैकड़ों लोगों के आगे मारा जाएगा। लियो बिली को थिएटर जाने के लिए कहता है। जॉन ड्यूक के साथ थिएटर पहुँचता है। कार्ला जब आइसक्रीम के लिए चम्मच लेने जाती है, तभी कार्ला की हमशक्ल वहाँ आती है और उसे बांधकर खुद कार्ला बनकर आइसक्रीम लेकर निकल जाती है, जहाँ वो एक बंदूक भी रखती है। विलियम का हमशक्ल अपने पैर पर चोट लगाकर जॉन के आगे गिर जाता है। जॉन विलियम को संभालने लगता है। इसका मतलब अब ड्यूक बिना बॉडीगार्ड के है। जब भी उस औरत को समझाने की कोशिश करती है तो वो कहती है कि इन सबको रोकने का एक तरीका है जो तुम्हारी नैतिकता तुम्हें करने नहीं देगी। थिएटर में ड्यूक आ चुका है। औरत कार्ला की हमशक्ल को कंट्रोल कर रही है। वो पीछे से आकर बोलती है, मैं कुछ बोलना चाहती हूँ, और वो ड्यूक पर बंदूक तान देती है। बिली थिएटर पहुँच जाता है। वो जॉन को समझाता है कि ये तुम्हारा बेटा नहीं है, अगर आपको विश्वास नहीं है तो इसके दांत देख लो। कार्ला की हमशक्ल जब गोली चलाती है तो जॉन ड्यूक को बचाता है और बिली उस लड़की से बंदूक छुड़ाता है।
जॉन बिली और ड्यूक को ले जाता है। जॉन बिली को ड्यूक के परिवार के पास छोड़कर जाता है। जेसिका कहती है कि गार्डन में से एक और हमशक्ल बाहर निकला है, पर वो पता नहीं किसका है। वो खतरनाक औरत फिर से किसी हमशक्ल को कंट्रोल कर रही है, पर इस बार वो ड्यूक की पत्नी है, जिसके दांत उसने पहले निकाले थे। वो हमशक्ल ड्यूक को घायल कर देती है। जब बिली ड्यूक को बचाने की कोशिश करता है तो ड्यूक की बीबी की हमशक्ल बिली पर हमला कर देती है। वो उसके गर्दन में चाकू घुसाने वाली होती है कि बी उस जादूगर औरत को मार देती है और बिली को बचा लेती है। उस जादूगर औरत के मरते ही उसके बनाए हुए सारे हमशक्ल भी मर जाते हैं। बी, जो एक हत्या करने से दुखी थी, लियो उसे संभालता है। जेसिका फिर से डरावना सपना देखती है, लेकिन तभी सफ़ेद तितलियाँ आकर उसे आदमी के पास ले जाती हैं, जिसने उसे पहले एपिसोड में बताया था कि जेसिका हाथ पकड़कर लोगों के दिमाग में जा सकती है। वो आदमी जेसिका के हाथ पर एक सफ़ेद तितली बनाता है और कहता है कि जब अगली बार तुम्हें गलत या बुरे सपने आए तो तुम इससे छू कर बाहर आ सकती हो। वो आदमी कहता है कि हमारी और भूतों की दुनिया के बीच में एक दीवार है। आमतौर पर यह दीवार जन्म और मृत्यु के वक्त ही खुलती है, लेकिन किसी ने ये दीवार खोल दी है। जितने लोग भूतों को उनकी शक्तियों के लिए बुलाएँगे, ये दीवार और ज़्यादा खुलती जाएगी। इस दरवाजे को बंद करना होगा। जब जेसिका ये सब अपने दोस्तों को बताती है तो स्पाइक वॉटसन के घर 221 में से जो लेटर मिला था बी को दिखाता है। बी उस लेटर पर एड्रेस देखकर वो लेटर भेजने वाले के पास जाती है और वो अपना नाम माइक्रोफ्ट होम्स बताता है और इसी के साथ एपिसोड ख़त्म हो जाता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो और एक्सप्लेनेशन पसंद आई हो तो like, share and subscribe to my channel and thanks for watching the video.